तो दोस्तो डॉक्टर स्ट्रेंज मल्टिवर्स और मैंडेस मूवी को आने में बस कुछी दिन बचें तो आज हम बात करेंगे उन चीजों के बारे में जो हमें ये मूवी देखने के पहले पता होना चाहिए इसलिए इस वीडियो को पूरा एंट तक जरूर देखना लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीजर चैनल को सब्स्राइब जरूर कर लेना और ऐसे ही और भी अमीजिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल नोटिफिकेशन को भी हिट कर देना तो विदाट वेस्टिंग टाइम सीधे में टॉपिक पर डॉक्टर स्टेंज मल्टिवर्स ओफ मैडनेस छे माई को इंडिया में रिलीज होने वाली है जो हमें इंगलिश, हिंदी, तमिल, तैलगू, कनाट और मलयालम लेग में जिसमें देखने को मिलेगी इस्पाडर में नोवे होम में डॉक्टर स्टेंज के स्पैल में गडबड होने के कारण मल्टिवर्स के दरवाते अब खोल चुके हैं जिससे शायद अपनी और मल्टिवर्स की दुनिया खतरे में हैं जिसको सही करने के लिए डॉक्टर स्ट्रेंज अब क्या करेंगे और कैसे करेंगे ये सब हमें इस मूवी में दिखाया जाएगा अगर हम ट्रेलर के हिसाब से देखे तो अब बात कर इस मूवी में अपेर होने वाले characters की तो वो ही Doctor Strange, Wanda, Wong, Modo और एक new group भी है जिसका नाम है Illuminati जिसके 6 members होंगे इस topic के उपर एक separate वीडियो का लाने वाली है तो प्लीज हर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और bell notification को भी हीट कर देना ताकि आप वो वीडियो मिसना कर पाओ इस movie के trailer में हमने एक new character को भी देखा है जिसका नाम है America Chavez जो Starship की portals खोल के अलग-अलग universe में travel करती है जो इस movie में Doctor Strange की help करेगी और इन future Kate Bishop और Yelena की ही तरह Young Avengers की पार्ट बनेगी Multiverse of Madness movie बाकी Marvel movie से ज़ाद adventurest, comedy और action से भरपूर होगी और इस movie में हमें बहुत सारे cameos भी नज़र आने वाले है क्योंकि है यह पूरी movie Multiverse पे based है तो यहां हमें different superheroes के different variants भी नज़र आने वाले है और Doctor Strange के variants तो हम already देख चुके है इस movie को direct कर रहे है Sam Raimi जो Spider-Man 1, Spider-Man 2 और Spider-Man 3 को भी direct कर चुके हैं और इस movie का running time में 2 घंटे 6 मिनिट और अगर आप Marvel के fan अभी अभी बने हो या फिर पहले से ही हो और इस movie की hype को देखकर आप इससे देखने जा रहे हो तो इस movie को देखने के पहले Marvel की Doctor Strange, Avengers Infinity War, Avengers Endgame, Wanda Vision और Spider-Man 9 ओम जरूर देख लेना लेकिन आप चिंत इस movie को पूरी तरह से enjoy करना चाहते हैं तो यार यह पूरी movies और Wanda Vision का show जरूर देख लेना तो यार आपको यह वीडियो कैसा लगा मुझे comments में जरूर बताएं और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको like and share कर दो अपने दोस्तों के साथ और आप में से बह प्राइब इगल लो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में